हेलो फ्रेंड्स, आज हम <clears throat> फिजिक्स का चैप्टर फोर जो है वो डिस्कस करेंगे। इसके ऑब्जेक्टिव देखेंगे। चैप्टर का नाम है गतिमान आवेश और चुंबकत्व, moving charge and magnetism. First question है हमारा, सही विकल्प चुनकर लिखिए। मैं <clears throat> चूज द करेक्ट आंसर। पहला क्वेश्चन है, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने की थी? तो the magnetic effect of electric current was discovered by. तो इसका जो आंसर है वो है ऑर्स्टेड। ये याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट की जो डिस्कवरी है वो किसके थ्रू की गई है? ऑर्स्टेड के थ्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक गतिमान आवेश क्या उत्पन्न करता है? बेटा ये क्वेश्चन मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है इस चैप्टर का। क्वेश्चन है अ मूविंग चार्ज प्रोड्यूस, तो मूविंग चार्ज क्या प्रोड्यूस करता है? देन हमारा आंसर होगा विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र, दोनों और कोई नहीं। तो आंसर सी होता है, विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र दोनों उत्पन्न करता है। अगर चार्ज स्टेशनरी कंडीशन में है देन वो केवल electric area, electric field generate करता है, लेकिन अगर वो मूव कर रहा है तो मैग्नेटिक एंड इलेक्ट्रिक दोनों फील्ड जनरेट करता है। तो आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की एसआई इकाई क्या है? तो चुंबकीय क्षेत्र, the SI unit of intensity of magnetic field, अगर आपको एक फार्मूला याद है F is equal to B I L, तो हम यहाँ से फार्मूले के थ्रू हम यूनिट को जनरेट कर सकते हैं। एफ जो है वो है न्यूटन, फोर्स है, फोर्स की यूनिट न्यूटन होती है। बी की यूनिट फाइंड करना है, आई और एल जो है अपॉन में चले जाएंगे, आई की यूनिट एम्पियर होती है और एल मतलब डिस्टेंस है, तो ये यूनिट होगी मीटर। तो हमारे पास जो बी है हमारा चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, उसकी यूनिट होगी newton per ampere into metre. तो इसका भी आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन है एम्पियर का परिपथीय नियम क्या है? The circuit law of Ampere is. तो अगर आपने <clears throat> ये फार्मूला पढ़ा है तो इजीली आप बता सकते हैं कि ये जो बी होता है उसका जो इंटीग्रेशन होता है वो किसके इक्वल होता है? म्यू नॉट इंटू आई के इक्वल होता है। तो हमारा बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, धारावाही वृत्ति कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की <clears throat> केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र होता है, तो कैसे होता है यह हमको पता करना है। तल के लंबवत होगा, तल में होगा, 45 के एंगल पर होगा, 60 के एंगल पर होगा। The magnetic field generated at the centre of a current carrying circular coil is. तो इसका आंसर होता है कि वो जो करंट कैरिंग कंडक्टर होता है उसके सेंटर पर जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है वो जो है कॉइल के क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है, लंबवत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम। क्वेश्चन है एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाला बल शून्य है, जबकि आवेश की गति दिशा में होती है, कौन सी दिशा में होती है? The force acting on a moving charge in a uniform magnetic field is zero, force zero है। While the direction of motion of the charge is, तो मोशन ऑफ द चार्ज कैसी होगी? आपने पढ़ा है कि अगर पैरेलल होता है चुंबकीय क्षेत्र के, parallel of the magnetic field होगा तो जो फोर्स होगा वो जीरो होगा। तो इसका आंसर होगा चुंबकीय क्षेत्र के क्या होगा? समांतर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में लटके धारावाही लूप पर लगने वाला जो बल युग्म है वो अधिकतम होगा। जो टॉर्क है वो क्या हो रहा है? अधिकतम है, टॉर्क मैक्सिमम है। तो कब होगा ये? तो जब लूप का तल कैसे होगा? लूप का तल बोला है बेटा, लूप का परपेंडिकुलर नहीं बोला है, लूप का नॉर्मल नहीं बोला। अगर लूप के तल की बात कर रहे हैं, प्लेन की बात कर रहे हैं, तो वो भी क्या होता है? चुंबकीय क्षेत्र के समांतर होगा। तो अगर चुंबकीय क्षेत्र के समांतर उस प्लेन का, उस कर्व <clears throat> का प्लेन है, तो जो टॉर्क होता है वो मैक्सिमम होता है, याद रखेंगे। यहीं पर अगर वो नॉर्मल की बात करेगा तब हमारा आंसर होगा, आंसर होगा चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम, क्वेश्चन नंबर नाइन। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाला बल, force acting on a moving charge in a uniform magnetic field is, तो मैग्नेटिक फील्ड में कितना फोर्स जनरेट होता है? आंसर है, आप जानते हैं लॉरेंज फोर्स लगता है और वो होता है Q into V cross B के equal. Lorentz force Q V B sine theta होता है और उसका जो, अ, वेक्टर फॉर्म था वो राइट किया हुआ था Q into V cross B. Next question लेते हैं, धारामापी की कुंडली के साथ श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध जोड़ने पर क्या बनता है? तो पहले मैं एक बार हिंदी में एक्सप्लेन कर देता हूं। ये एक शब्द याद रखेंगे, ओ उ श्रे। अगर वोल्ट मीटर में बदलने के लिए उच्च प्रतिरोध श्रेणी क्रम में लगाते हैं। अगर हम धारामापी की कुंडली के साथ धारामापी को वोल्ट मीटर में बदलना चाहते हैं तो उच्च प्रतिरोध काहे में लगाते हैं? श्रेणी क्रम में। यहां पर वही बात की है कि अगर आप हाई रेजिस्टेंस कौन से सीरीज में लगाते हैं तो वो कन्वर्ट हो जाता है वोल्ट मीटर में। तो यहां भी हमारा आंसर है कि by connecting a high resistance in series, अगर हाई रेजिस्टेंस को हम सीरीज में कनेक्ट करते हैं गैल्वेनोमीटर के तो किसमें कन्वर्ट होगा? तो वो कन्वर्ट हो जाएगा वोल्ट मीटर में। तो ये एक छोटी सी लाइन है, वोल्ट मीटर में बदलने के लिए उच्च प्रतिरोध श्रेणी क्रम में। ऐसा ही अनिस भी एक शब्द है जिसको आप याद रखकर, अगर हम धारामापी की कुंडली के साथ निम्न प्रतिरोध समांतर क्रम में जोड़ दे तो वो अब काय में बदल जाता है? अमीटर में। तो एमीटर में बदलने के लिए हमको लो रेजिस्टेंस को पैरेलल में कनेक्ट करना होता है गैल्वेनोमीटर की कॉइल के साथ, और अगर हमको वोल्टमीटर में कन्वर्ट करना है तो हाई रेजिस्टेंस सीरीज में कनेक्ट करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, एक आवेशित कण एक समान चुंबकीय क्षेत्र में इसके समांतर प्रवेश करता है तो कण का पथ कैसा होगा? अगर आपने पढ़ा है, तीन चीजें हैं, ये <clears throat> magnetic field है, चार्ज भी इसी डायरेक्शन में क्या कर रहा है, एंटर हो रहा है, दोनों की डायरेक्शन सेम है तो वो जो पाथ होता है वो स्ट्रेट लाइन होता है। पाथ कैसा होगा, स्ट्रेट लाइन। अगर बी इधर है और चार्ज परपेंडिकुलर कहीं डायरेक्शन में इंसर्ट हो रहा है, और अगर आपको पूछा जाए कि बेटा अब पाथ क्या होगा, तो इसका पाथ आपको पता होना चाहिए, एक सर्कल होता है इस टाइप से। और अगर बी इधर है और क्यू जो है किसी एंगल पर इंसर्ट हो रहा है, थीटा है, तब वो पाथ जो होता है क्वाइलिंग होता है, इस टाइप से क्वाइल होता है। हिंदी में सर्पिलाकार कहा जाता है। ये सरल रेखीय, ये वृत्ताकार और सर्पिलाकार, कुंडलाकार भी कहा जाता है। तो क्वाइल टाइप का पाथ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, fill in the blanks. First question है, चुंबकनशीलता का एसआई मात्रक क्या है? तो चुंबकनशीलता मैग्नेटिज्म म्यू जीरो की बात कर रहे हैं, ये म्यू जीरो जो है उसका आपको यूनिट पूछा है, म्यू नॉट का यूनिट पूछा है। तो अगर आपको याद है तो F is equal to mu zero by four pi M one M two divide by R square, ये फार्मूला होता है। अब अगर हम यहाँ से म्यू जीरो की यूनिट फाइंड करना चाहें तो इसकी यूनिट तो हो जाएगी न्यूटन, म्यू जीरो की यूनिट फाइंड करना है, ये होता है एम्पियर, ये भी ampere, ampere into metre, ampere into metre, तो मीटर का स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ नीचे भी मीटर का स्क्वायर आ जाएगा, मीटर स्क्वायर से metre square cancel, ampere square हो जाएगा, तो हमारा यूनिट हो जाएगी newton per ampere square, newton प्रति एम्पियर का वर्ग, ये होगी यूनिट चुंबकनशीलता की, मैग्नेटिज्म की, म्यू नॉट की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक क्या होता है? तो थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया था F is equal to B I L, और इससे हमने यूनिट फाइंड की थी, यूनिट आई थी newton upon ampere into metre, तो newton upon ampere into metre, तो हमारा आंसर होगा newton per ampere into metre. तो चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक, बेटा ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको भी अच्छे से याद कर ले, पढ़ कर जाइए, फार्मूला याद रखें F is equal to B I L, bill. चुंबकीय क्षेत्र का विमी सूत्र क्या होगा? The dimension formula of the magnetic field is, तो डायमेंशन फार्मूला आप इजीली फाइंड कर सकते हैं, अभी फार्मूला बताया था मैंने, या यूनिट से निकाल सकते हैं, newton upon ampere into metre, ये यूनिट है बी की।
न्यूटन के लिए हम राइट कर सकते हैं M one L one T minus two, ampere के लिए ए एंड मीटर के लिए एल। एल से एल कैंसिल हो जाएगा, M one L zero T minus two A minus one is the dimension formula of magnetic field. Newton upon ampere into metre के थ्रू हमने ये यूनिट फाइंड की है। आंसर है M one L zero T minus two A minus one. Next question, धारावाही परिनालिका किसकी भांति व्यवहार करती है? A current carrying solenoid behave like a bar magnet. Answer होगा बार मैग्नेट। तो बार मैग्नेट की तरह बिहेव करती है, दंड चुंबक की तरह व्यवहार करती है हमारी एक धारावाही परिनालिका। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन है, आवेशित कण पर एक समान चुंबकीय क्षेत्र में जो लॉरेंज बल लगता है वो कितना होता है? The Lorentz force on a charge particle in a uniform magnetic field. Uniform magnetic field में जो फोर्स लगता है वो होता है Q V B sine theta. इसकी मैक्सिमम वैल्यू होती है क्यू वी बी, और इसको हम वेक्टर फॉर्म में इस टाइप से राइट कर सकते हैं। Force is equal to Q into V cross B. Next question लेते हैं, ये भी आईएमपी क्वेश्चन था, लॉरेंज फोर्स का फार्मूला। समान दिशा में धारावाही दो समांतर चालकों के मध्य बल की प्रकृति क्या होती है? The force between two parallel conductor carrying current in the same direction. अगर दो current, if we have, uh, two conductor और इनमें सेम डायरेक्शन में करंट का फ्लो हो रहा है तो फोर्स जो लगेगा उसकी डायरेक्शन पूछिए, फोर्स कैसा होगा। तो फोर्स की नेचर पूछा है, डायरेक्शन नहीं पूछी। तो नेचर कैसा होगा, तो हमने पढ़ा है दो इस टाइप के केस है। अगर अपोजिट करंट फ्लो होता है तो ये एक दूसरे को रिपल करते हैं और इधर अट्रैक्शन होगा, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, आकर्षण का बल लगेगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा। तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा अगर करंट सेम डायरेक्शन में, अगर अपोजिट डायरेक्शन में होता है तो फोर्स ऑफ रिपल्सन वहां पर वर्क करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, एक आदर्श वोल्टमीटर का प्रतिरोध कितना होता है? The resistance of an ideal voltmeter is. Most IMP question है, एग्जाम में आएगा, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। इनफाइनाइट होगा इसका आंसर। आप जानते हैं कि अमीटर का जो रेजिस्टेंस है, एमीटर का जो रेजिस्टेंस है वो जीरो होता है आइडियल का, और वोल्टमीटर का रेजिस्टेंस इनफाइनाइट होता है, अनंत होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वोल्ट मीटर को सदैव कैसे जोड़ते हैं? तो वोल्ट मीटर को हमको क्या करना है बेटा, एक करंट, एक वायर है, एक कंडक्टर है, इसमें करंट का फ्लो हो रहा है। मुझे A point and B point के बिटवीन में, बीच में हमको क्या चाहिए, पोटेंशियल डिफरेंस। तो हम इसको हमेशा पैरेलल में अटैच करते हैं। कैसे अटैच करेंगे? पैरेलल में, लाइक अ डायग्राम। तो हमेशा वोल्ट मीटर पैरेलल, पैरेलली कनेक्ट किया जाता है, याद रखेंगे। समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। एमीटर की बात करें तो उसको हम सीरीज में जोड़ते हैं, श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। एक आदर्श अमीटर का प्रतिरोध कितना होता है? तो अभी बताया था कि ये जीरो होता है, शून्य होता है। तो जीरो याद रखेंगे, शून्य याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी आईएमपी क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन नंबर नाइन था, मैं इसकी बात कर रहा हूँ। अमीटर, एमीटर का जो रेजिस्टेंस है वो कितना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाले बल को हम क्या कहते हैं? अभी हम बहुत बार पढ़ चुके हैं कि ये जो फोर्स एक्टिंग है मूविंग चार्ज पर in a magnetic field is called Lorentz force. तो इसको हम क्या बोलेंगे? Lorentz force. तो ये तो अगर बच्चा ट्वेल्थ में पढ़ रहा है और उसको ये नहीं पता है तो कुछ नहीं पढ़ा उसने। लॉरेंज फोर्स लगता है मैग्नेटिक फील्ड में मूविंग चार्ज पर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए, answer in one word or one sentence. First question हम लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? एक गतिमान आवेश कौन सा क्षेत्र उत्पन्न करता है? What field does a moving charge produce. मेरा पहला या दूसरा क्वेश्चन भी यही था, उसमें जस्ट अपोजिट था कि एक मूविंग चार्ज क्या जनरेट करता है, magnetic field, electric field, both, both none. हमारा आंसर होगा बी भी जनरेट करता है एंड ई भी जनरेट करता है, magnetic field and electric field दोनों। एक गतिमान आवेश, आईएमपी क्वेश्चन ही याद रखेंगे, एक गतिमान आवेश चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र दोनों उत्पन्न करता है। बी मतलब चुंबकीय क्षेत्र मैग्नेटिक फील्ड और ई मतलब विद्युत क्षेत्र इलेक्ट्रिक फील्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम। एक लंबी धारावाही तांबे की खोखली नली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र कितना होता है? तो याद रखेंगे, अगर लंबी धारावाही किसी भी मेटल की कोई खोखली धारावाही नली है तो उसके केंद्र पर जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो कितना होता है? जीरो होता है। What is the magnetic field at the centre of a long hollow copper carrying tube, tube carrying current? तो ये आंसर हमारा जीरो होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। एक धारावाही परिनालिका को पृथ्वी तल में स्वतंत्रता पूर्वक लटकाने पर स्थिर अवस्था में उसकी दिशा क्या होगी? If a current carrying solenoid is freely suspended in the earth plane, what will be its direction in the steady state? अगर वो रुकती है तो कौन सी डायरेक्शन में जाती? ये सिंपल मैग्नेट के जैसे बिहेव करेगी। हम पढ़ते हैं कि एक बार मैग्नेट की तरह बिहेव करती है और वो कौन सी डायरेक्शन में <clears throat> स्टेट अवस्था में रहेगी, स्टेडी स्टेट में रहेगी, स्थिर अवस्था में रहेगी, तो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में स्टे करेगी। तो इसका आंसर होगा north south direction. Answer north south direction. Next question लेते हैं हम। वृत्ताकार धारावाहिक कुंडली में केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र तथा कुंडली की त्रिज्या में क्या संबंध होता है? What is the relation between the magnetic field generated at the center and the radius of coil in a circular current carrying coil? Current carrying coil जो है वो B उसका मैग्नेटिक फील्ड होगा और उसका रेडाई अगर R है तो B and R are reciprocal in relationship. B चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता और त्रिज्या जो है, हम हालांकि स्मॉल आर यूज करते हैं, जो त्रिज्या है वो एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं। क्वेश्चन लेते हैं नेक्स्ट। एक आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र में इसके समांतर प्रवेश करता है तो उसका पाथ क्या होगा? अभी बताया था मैंने आपको, तीनों केस बता दिए थे। अगर पैरेलल जा रहा है, पैरेलल है वो मैग्नेटिक फील्ड के, तो वो होगा स्ट्रेट लाइन इस टाइप से। अगर वो 90 के एंगल पर जा रहा है तो एक सर्कुलर पाथ होगा इस टाइप से, ये अंदर वाली रो नहीं आएगी, सर्कुलर पाथ होगा। और अगर किसी एंगल पर जाएगा वो तो इस टाइप से इसकी कॉइलिंग बनेगी, ये उसका पाथ होगा सर्कुलर पाथ। कॉइल के फॉर्म में पाथ हो सकता है, सर्कल के फॉर्म में हो सकता है, कि स्ट्रेट लाइन हो सकता है। तो ये अगर पैरेलल है तो स्ट्रेट लाइन, 90 के एंगल पर है B and Q, Q B, ये क्यू है, चार्ज है और ये बी है। एक्चुअल में ये वेलोसिटी की डायरेक्शन होती है। तो अगर इस टाइप से है, 90 का एंगल है सर्कुलर पाथ, अगर पैरेलल है तो स्ट्रेट लाइन, और अगर एंगल है कोई जैसे बी और क्यू के बीच एंगल है थीटा, तो ये इस टाइप का कॉइल बनेगा, सर्पिलाकार पाथ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लिख दें। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाला बल कब अधिकतम होगा? When will the force acting on a moving charge in a uniform magnetic field be maximum? तो चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाला बल, बेटा आप जानते हैं F is equal to Q V B sine theta होता है।
और ये भी आपको पता है कि फोर्स मैक्सिमम हो उसके लिए कंडीशन है कि sine theta is equal to one, and sine theta one कब होता है? Sine theta is equal to one meaning है theta is equal to 90 degree. तो थीटा अगर 90 डिग्री है देन ये जो फोर्स है ये फोर्स अट्रैक्शन का क्या हो जाएगा? मैक्सिमम हो जाएगा। फोर्स अट्रैक्शन का मैक्सिमम होगा, मतलब वो जो हमारा चार्ज पार्टिकल है उसने जो मैग्नेटिक फील्ड है उस फील्ड से 90 के एंगल पर इंसर्ट होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, 90 के कोण पर प्रवेश करना चाहिए। एक चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेशित कण पर लगने वाले बल को क्या कहा जाता है? तो अभी ये क्वेश्चन हमने पढ़ लिया है, इसे लॉरेंज बल कहा जाता है। याद रखेंगे लॉरेंज बल। ये रिपीट हुआ क्वेश्चन है, आईएमपी है, याद रखेंगे। What is the force acting on a moving charge particle in a magnetic field is called Lorentz force. Next question लेते हैं, तो धारावाही समांतर तार एक दूसरे को कब आकर्षित करते हैं? <clears throat> तो अभी हमने पढ़ा था, अगर हमारे पास कंडक्टर है carrying current in same direction then they are attract to each other, तो ये एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। तो यही बोल रहे हैं कि अट्रैक्ट ईच अदर कब करेंगे? जब वो जो करंट होगा वो सेम डायरेक्शन में होगा। तो हम लिख देंगे जो करंट है, current in same direction, I in same direction. तो अगर करंट जो है सेम डायरेक्शन में है देन क्या होगा? हम बोलेंगे कि जो हमारे कंडक्टर है वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। तो दो समांतर धारावाही चालक एक दूसरे को आकर्षित बेटा तब करेंगे जब उनमें धारा जो है समान दिशा में प्रवाहित होती है। समान दिशा में धारा प्रवाह, समान दिशा में धारा का प्रवाह हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो धारावाही समांतर तार एक दूसरे को कब प्रतिकर्षित करेंगे? तो ये अभी मैंने बताया कि अगर करंट का फ्लो अपोजिट डायरेक्शन में है तो ये एक दूसरे को रिपल करेंगे। किसी धारावाही परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र कैसा होता है? How is the magnetic field inside a carrying current carrying solenoid? तो उसके अंदर जो चुंबकीय क्षेत्र होता है वो जीरो होता है। कैसा होता है का मीनिंग है कि कितना होगा, तो जीरो होता है, याद रखेंगे। अब यहाँ पर हमारे पास मैच द पेयर है, पहले हिंदी का हम एक्सप्लेन करते फिर इंग्लिश का करेंगे। पहला है सीधे धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, तो एक सीधे धारावाही चालक के कारण तीव्रता कितनी होती है। दूसरा है धारावाही कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। तीसरा है धारावाही परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, लॉरेंज बल एंड बायोसावर्ट का नियम। तो अगर हम देखें तो ये सबसे आसान तो हमको मिल रहा है बायोसावर्ट का नियम, dB is equal to mu zero by four pi I D L sine theta by R square. इसी टाइप से लॉरेंज बल अगर हम देखें तो ये है Q V B sine theta. अब हमारे पास जो तीन है वो थोड़े से कंफ्यूजिंग हो सकते हैं आपके लिए। तो सीधे धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता mu zero I by two pi R, तो ये हमारा होगा पहला। धारावाही कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता mu zero N I upon two R होता है, धारावाही कुंडली के केंद्र पर तीव्रता, तो ये होगा नंबर टू। और लास्ट है धारावाही परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता म्यू जीरो एन आई के इक्वल होगी। अब इसी को एक्सप्लेन किया है इंग्लिश में, तो देखते हैं क्या है। Magnetic field intensity due to a straight current carrying conductor. एक स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर है, उसके कारण मैग्नेटिक फील्ड जो होगा वो कितना होगा, mu zero N I by two pi R. Magnetic field intensity at the centre of a current carrying coil, तो कॉइल के लिए जो होगा वो होगा mu zero N I upon two R. Magnetic field intensity inside the current carrying solenoid, तो सोलेनाइड का होगा mu zero N I. Next है लॉरेंज फोर्स, तो लॉरेंज फोर्स का फार्मूला होता है Q V B sine theta. Biot Savart's rule D B is equal to mu zero by four pi I D L sine theta by R square. Next, एक इंपॉर्टेंट मैच द कॉलम है, वह <clears throat> मतलब बहुत बार रिपीट हुआ है, इसके क्वेश्चन हालांकि हम मैक्सिमम पढ़ चुके हैं, ठीक है। फर्स्ट है चल कुंडल धारा मापी, आपको इसमें से सिलेक्ट करना है कि कौन सा बेस्ट होगा। आप भले ही वीडियो देख रहे हैं, लेकिन वीडियो देखने के पहले वीडियो को स्टॉप कीजिए और आप मैच करने की कोशिश कीजिए कि क्या हम ये जो मैच कर पाएंगे इसको, अगर ऐसी टाइप की कोई मैच हम मैच द कॉलम सही जोड़ी आई तो। इसका इंग्लिश जो वर्जन है इसके बाद वाली स्लाइड में हम देखते हैं अभी। चल कुंडल धारा मापी, तो चल कुंडल धारा मापी धारा मापने का यंत्र है क्या? नहीं। फिर क्या है, वोल्टमीटर है क्या? नहीं। विभवांतर नापने का यंत्र है क्या? धारा के चुंबकीय प्रभाव पर आधारित है, अमीटर है। तो क्या होगा, तो हमको यही बताना है। तो चल कुंडल धारा मापी धारा के चुंबकीय प्रभाव पर आधारित है, तो ये होगा हमारा नंबर वन। शंट युक्त धारा मापी, मतलब धारा मापी के साथ शंट युक्त क्या है। श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध धारा मापी, अभी मैंने बताया था ओ श्रे।
थोड़ी देर पहले, और अनिस, तो दो तो ये हमारी जोड़ी मिला देंगे अनिस। देखो इसमें दिया है श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध, श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध मतलब वोल्ट मीटर, तो तीसरे का हो जाएगा वोल्ट मीटर, तो ये हो गया तीसरा वोल्ट मीटर। अमीटर या शंट युक्त धारामापी जो है मतलब निम्न प्रतिरोध समांतर क्रम में तो अमीटर होता है, तो ये हो जाएगा हमारा सेकंड। अब दो बचे अमीटर, तो धारा नापने का यंत्र और विभवांतर नापने का यंत्र हो गया वोल्ट मीटर। तो फर्स्ट हो गया चल कुंडल धारामापी धारा के चुंबकीय प्रभाव पर आधारित होता है। सेकंड है शंटयुक्त धारामापी, शंटयुक्त धारामापी अमीटर की तरह बिहेव करता है। श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध जुड़ा धारामापी वोल्ट मीटर की तरह बिहेव करता है। अमीटर के थ्रू हम धारा नाप सकते हैं और वोल्ट मीटर के थ्रू विभवांतर, दो बिंदुओं के बीच का विभव का अंतर नाप सकते हैं। नेक्स्ट इसी मैच द कॉलम को अब हम इंग्लिश वर्जन देखते हैं। Moving coil galvanometer, moving coil galvanometer जो होता है वो डिपेंड करता है मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट पर, तो इसमें फर्स्ट हो जाएगा magnetic effect of current. Shunt galvanometer, shunted galvanometer, तो शंटेड गैल्वेनोमीटर किसकी तरह बिहेव करेगा? अमीटर की तरह, तो इसका हो जाएगा ammeter. Galvanometer connected in series with high resistance, अगर हाई रेजिस्टेंस से हम इसको कनेक्ट कर दें तो ये हमको क्या बताएगा? वोल्ट मीटर की तरह बिहेव करेगा। अमीटर जो है वो करंट मीटर होता है, करंट को मेजर करता है, और वोल्ट मीटर पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करता है, पोटेंशियोमीटर होता है। तो ये है हमारा match the column. Thank you. तो आज का हमारा सेशन कैसा लगा आपको, हमें लाइक और शेयर करके बताएं, और अगर आपको कुछ कमेंट है या आपके कुछ क्वेश्चन है, क्वेरी है, तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आपको किसी नॉर्मल क्वेश्चन मतलब थ्योरेटिकल क्वेश्चन में कोई डाउट है तो वो हमको बताएं, हम ज़रूर उसका सॉल्यूशन लेके उड़ान डिजिटल प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल कराएंगे। Thank you.